हेलो एवरीवल कई अंतर लागे आने जब लुटा हाँ सो थोड़ा सब लोग जॉइन हो जाओ तो फिर हम लोग आज का शेशन स्टार्ट कर देया सो 25 जून आई होग सब लोग रेडी रहेंगे देखेंगे कि कैसे वर्ल्वी टिली गोडे सेलिबरेट होने वाला है विसिकली हम लोग यह 3 डेज का कर रहे हैं तो वो पूरा डिटेल आपको हमारे इस पेज पे और साती सात आपको हमारे साथ सारे सोशल मेडिया प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाएगा आप सबको मिल जाएगा तो मेरा रिक्वेस्ट है कि आप सारे लोग वहाँ पे जॉइन करना अभी बहुत थोड़ी देर में रचना जॉइन करेंगी तो हम उनसे बात करेंगे उनके जर्नी के बारे में और हम देखेंगे कि कैसा क्या है अरे मैं हीरो नहीं हूं यार हीरो तो आप लोग हूं हाँ सो मेरा तो छोटा चाएक रिव्यू देता हूं वल्वी टिलिगोडे पे हम लोग करने के आवाले हैं जो जितने लोग लाइव है वो देख रहे है और जो बात में देखेंगे वो बात नहीं समझ जाएंगे तो हम लोग बिसिकली थ्री डेस का वल्वी टिलिगोडे सेलिबरेट कर रहे हैं फर्स देल पोस्टर विथ डिफरेंट स्लोगन्स हम लोग को क्या करना है पोस्टर बनाने है रषाषता रहे हैगा दाग्चर लोगन्स बनाने है और साथ ही आपको इसको सारी शोचल मिडिया एंडलर पर आपको शेर करना है आर्टरिस फब्स 흡ाइंगी हम लोग सेकेंड डी आयंगे हम लोग तो सेकेंड डी हर एक आनलाइन क्विज्स खेलने वाले नियुकर जिसमें बहुत सारे लोगों को बिंटडश को पता नहीं है विट इस सब किया है जितने भी लोग है जितने भी लोग देखना चाते विट इस सारे विटिलिगंस के लिए तो है ही है यह समझ लीजे आपके लिए कंपलसर ही है सेकेंड डे पर क्वीज होगा और उस क्वीज में बहुत कुश्चन रहेंगे कुछ ट्वेंटी ट्वेंटी फाइद रहेंगे और जब उस क्वेशियन का आप आंसर देंगे तो अभी हमारे साथ में जॉइन हो रही है रचना इस अधाने आगे का डिटेल बताता रहूंगा अगर तो सबसे रिक्वेस्ट है कि देखते रहना और जॉइन करते रहना तो हमारे साथ में रचना ज्वाइन हो गए है रचना कैसे हो है आइ आइ अच्छा सो मैं इस बिसिकली वाल विटिली को डेका पता रहा था कि हम लोग करने क्या वाले हैं तो अब ही मैं यहां से सुरू करता हूं कि मैं इंट्रोडक्शन दे देता हूं आर उसका कि बिसिकली ह ऐने हम्म लोग करने के आवाले हैंłe थो 25 जून को वलं वीटियूगाय है मैं एक वीडियो बनाएं थी वह वीडियो करे से दोहरा रहा हूं इसके पास गल्वरेंड है वह वैलेंटाइन डे मनाता है कि इसके पास parents में मामें मनाता है मृद दे आ हमारे पास वीडिली भिडि पुरी टीम जो है, जो लगी है, सो हम लोग थ्री डेस का वल विटिलिवो डे करेंगे, फर्स डे, पोस्टर भी डिफ्रेंट स्लोगन, लाइक पोस्टर बनाने हैं, जेकेंड डे, ऑनलाइन क्वीज होगा, और थर्ड डे, हम लोग एक गूगल मीट रखने वाले हैं, जिसमें सारे लोग, सारे विटिलिवोंस अलग-अलग कोने से वहाँ पे जॉइन कर सकते हैं, अपने एक्सपिरियन्स शेयर कर सकते हैं, बाते कर सकते हैं बूसरे से, और वहाँ पे कुछ लोगों, जो सेकंड डे में जो पार्टिसिपेट किया रहेंगे क्वीज में, उनको आरुष कांडेशन के तरफ से एक सर्टिपिकेट भी मिलेगा, और साथ ही साथ उनको, जो फर सेकंड थर्ड आएंगे, उनके लिए सर्प्राइज गिफ्ट है, तो उनके मिलेगा, तो रचना, अभी आपकी स्टोरी पे आते हैं, तो मैंने आपका पेज देखा, आप सच में बहुत इंस्परेशन हो सबके लिए, क्योंकि समाज को ऐसे लोगों की और सोसाइटी को ऐसे इंस्परेशन की बहुत ज़रूरत है, तो मैं जानना चाहता हूँ कि आपकी स्टोरी की जो स्टोरी है, आप कब से सुरूल, आपको बिटिली को कब से हुआ और आप ओवरकम कैसे हुए, और आज अब जहां पे हो जो प्लेट्फॉम पे हो जो आपको पेज है, आपने जो स्टार्ट किया है, तो कैसे स्टार्ट किया आपने, I just wanted to know, पर सारे लोग जो देख रहे वो भी जानना चाहता हूँ, बिलकुल, so hi everyone, I'm Rachna, मैं एक स्टाइल कोच हूँ, स्टाइल कोच होने से पहले, मैं एक विटेलिगो वारियर हूँ, अपने आपको एक विटेलिगो वारियर बोलती हूँ, पांच साल की थी, पांच या शे साल की, जब से मुझे विटेलिगो हुआ तब मुझे विटेलोगों का मतलब भी नहीं पता था, अचली तब तक नहीं पता था, जब तक लोगों ने मुझे या मेरी पैरेंस को यह याद बार बार याद दिलाने की कोशिश नहीं की कुछ है, कुछ गड़बड है, और आइ थिंग यह बहुत सारे लोगों के संग, जो किसी भी विटेलिगो हो, तो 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 सारे वीवर के गलों फिर पूछ ना चाहूंगा, आपको आवाज कलीर आरियेगे, मेरी और रचना के आवाज कलीरर आरिय यह यह तो कोई कमेंट बॉक्स में बताओ, कि प्रॉपर आरह रहे हैं, रचना का आवाज अगर ब्रेक हो रहाएगा, तो अब बता दो था कि हम तोड़ा प्रपर नेटवर्क में हो जाए कोई है जो बताए कमेंट बॉक्स में आवाज आ रही है आ रही नहीं है I think आ रही है Yes, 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 अब बताओ हाँ, तो कुछ पात साल पहले मुझे विटिलगो तब हुआ था जब मैं एक बच्ची थी और कुछ पात साल पहले Suddenly, all of a sudden, यह मेरी 75% बॉड़ी में पहल गया और मुझे कुछ समझ नहीं आया कि यह क्या हुआ वहाँ से मेरी विटिलगो की actual journey शुरू हुई Struggle शुरू हुई physically तो बात की थी mental struggle पहले शुरू ही क्योंकि जब आपके संग कुछ ऐसा होता है तो आपको समझ नहीं आता आप accept नहीं कर पाते हो आप बार बार खुद से गवान से यह पूछते हो मुझे क्यू हुआ ऐसे वाइ मी तो आइ थिंग वो जितने लोग विटलिगो से स्ट्रॉग करें हुआ है कि mental struggle सबसे जादा होती है वहां से मेरी जॉर्णी शुरू हुई बहुत गुस्टा आया फिर acceptance आई और जहां acceptance आगई कि यही हूँ मैं बस यही है भगवान की मर्जी थी और अब इस चीज़ को मुझे अपनी ताकत बनाना है वहां से मुझे दीरे-दीरे समझ आने लगा कि मेरी तरह बहुत सारे लोग हैं जो body image से struggle कर रहे हैं जिनमें कम confidence है और मुझे यह लगने लगा कि जो भगवान में मुझे दिया है उसको क्यों ना मैं ऐसे ही ताकत बना लूँ कि मैं दूसरों को confidence दे सकूँ तो जो मेरा style page है joy of dressing up वो सिर्फ यह नहीं हैं कि आप अच्छे कपड़े पहनी हो और आप बाहर से खुब सूरत लगी है उसका main एक aim यह है कि मैं उन लोगों को confidence दे सकूँ जो body image से या confidence से struggle कर रहे हैं और वो अपना best version बन सके है यस एक question यह है कि जैसे आप style coach है तो उसमें क्या होता है कि beauty बहुत matter करता है द्रेश्ण बहुत matter करता है उस ताम कभी ऐसा आया कि किसी ने comment किया हो या किसी ने कुछ बोला हो आपका confidence लूज हुआ हो आपका कोई ऐसा इंसिदेंट हुआ रहेगा आपको इसा लगा रहेगा रहे है इसा क्यू बहुत पूछ लिया actually मैं बहुत मुझे एक स्टेज पर ये थोड़ा सा खटकता था इसा मैं स्टेट पे जाती थी तो भी लोग मुझसे पूछ से जब मैं स्टाइल कोच नहीं थी जब मैंने स्टाइल कोचिंग स्टाइल कर दी तो मुझे उस जब भी बही किसी ने मुझसे पूछा कि अच्छा ये ये चीज तुमे है तो मुझे उसमें मज़ा आने लगा क्योंकि मेरे लिए वो एक्सपेरिमेंटेशन हो गया कि जो चीज मुझे बुरी लग रही है वो मैं दूसरों को कैसे सिखाऊं कि उनको इसे वो ओवकाम कैसे करें मैं बहुत लगी रही हैं मैं अमार साइसे लोग मिले ऐसे दोस्त मिले जिन्हों ने इस चीज कि ओपर ध्यानी नहीं दिया उन्होंने हमेशा मुझे कहा कि तुम अपना काम करो आप अपह दॉस टो आप давं साइसे लोग होते हैं जिनको ऐसे लोग नहीं मिलते हैं और style coaching मेरे लिए सिर्फ एक बाहर, बाहर की खुबसूरती नहीं है, मेरे लिए और जो मैं spread करना चाहती हूँ अपने काम के थ्रू की खुबसूरती अंदर की होती है, पुरी दुनिया में हम सिर्फ बाहर की चीजे देखते हैं, और ये बूल जाते हैं की खुबसूरती का मतल की खुबसूरती मतलब जो आप अंदर से होती है, तो वो जीज धीरे धीरे एक-ज़ग कहानी के संग, एक-जबसूरती को मैं हुशित हैं, कि हम रहा हो जो कि अछूरती zamanम का में कि रहा हो ऊप तो जो आप अपने बाहर में फ़िल करते ए और जहां अपने आप अपने बाह वैसे ही देखने लग जाएगी तो अगर आपको लगता है आप कुप्पूरत हो तो दुनिया भी आपको उतनी ही कुप्पूरती की नजर से देखेगी सो फर्स्ट यू आप तो चेंज हाव यू थिंक अबाओ यूर्सल्ट है यह प्रूट हम जैसा जैसा हम अपने बारे में सोचेंगे अंदर से मैं अपने बारे में जैसा सोच रहा हूं तो एक समय आएगा कि वह पूरी सोचाइटी मेरे वह अच्छी नहीं देखती हूं हम हमेशा बाहर की चीजों को ब्लेम करते हैं कि अरे उसने उसको कैसा लगेगा मैं कैसी दिख रहे हूं पर हम यह बूल जाते हैं कि हम अपने बारे में क्या सोच रहे हैं वह सबसे पहले हैं अगर हम अपने बारे में अपना परसेप्शन चेंज कर दे तो दीरे दीरे बाती दुनिया को भी लगेगा की यह तो सच में कुछ है तो जब कुछ है आप अपने बार में सोचेंगे तो पूरी दुनिया भी सोचने लग जाए और अपने साथ मज़ा आने लग जाएगा कि वार और एंगे वार बाहर वार रहेंगे वन अदर मेरे को पुछुट डर लगा हुगाई अंदर से मुझे घुट इन्शी कर पीड नोग पूछ कैसा बोलेंगे वह सारी जो है जो ऐसा सोचते हैं कि मैं और कम कैसे होंगा उनकर को होने के लिए except इसको भी विटलगो है उसको बहत 100% experience है कि आप सब्सक्राइब जाए तो लोग आप से कहींगे अच्छा तो अच्छा तो वाद में घरीना ले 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 लोग तो अच्छी मैंने पाथ सारी ओमर से वो हर दावाई ट्राय करी जो अवेलिबल थी हर अवेलिबल थी हर और अलोपैथिक, होमियोपैथिक ये वो सब ट्राय करा और उसे कुछ जादा फरक नहीं पड़ा क्योंकि विटलगो अच्छी देसे इंक्योरिबल है और एक स्टेज के बाद मुझे लगने लगा कि अब बस ये ये लड़ाई इस चीज से इसे लड़ना नहीं और जिस्ट ए के आगे बढ़ना है क्योंकि मैं अपनी जिंदगी सिर्फ इस ट्रीटमेंट में नहीं गुजार सकती मतलब उचे लाइफ नहीं बहुत साथ चीजे करनी है अगर कोई ट्रीटमेंट कल को आ जाता है वेरी गुड लेकिन I have to be more than this I think हर इंसान जिसको विटलगो है उसको ये अपने आप से बार-बार कहने चीजे I am more than this and I am good in spite of this मैं सिर्फ विटलगो मेरा एक पार्ट है वो मेरी स्किन है और मैं ऐसी दिखती हो बट उस चीज के beyond जाना बहुत जरूरी है कि भई ठीक है आगे बढ़ते हैं अब next क्या है इस चीज को मैं कैसे अपनी strength बनाओ और treatment ठीक है होता है तो होता है actually अब बहुत सारे लोग कहते है यह stress से होता है कुछ कहते है fish और ice cream थाने सुझाते है बहुत सारी चीजे है मैं भी बहुत सारी चीजे सुनी है वह मचली के साथ में आपने दूद पी लिया तो वह मैं भी बच्पन से बहुत सुने हो गया है वो सारे मिप्स वगरा है और मु मुझे ऐसे लगता है कि अब मुझे लगता है कि मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ इस चीज की मतलब मैं भगवान का शुक्रिया करती हूं कि भगवान ने मुझे यह चीज दी क्यूंकि जब मेरा पूरा कला एक था आज से कुछ साल पहले तो मुझे अपने बारे में बहुत अब मुझे लगता है कि मैं अपने सारे कलर आवे तो एक स्टेज के बाद जब मैं अपने आपको एकसेप्ट कर लिया और यह इस चीज को अपनी स्टेंथ बना लिया उसके बाद मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ क्योंकि अब मुझे लगता है कि मैं एक अंदर से पॉफेक इंसान हूँ अब मुझे लगता है मैं आप मुझे लगता है मैं आप मैं वरी नाइस, I am very good, I am confident, अब मुझे गिसी चीज का डर नीओ अच्छली एक स्टेज होती है जब आपका डर निकल जाता है बिकोज इन दून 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 जाता है अब मैं बहुत ग्रेटफुल जैसे हमारे जैसे बहुत पूरी दुनिया में लोगे मैं बहुत गेटफुल है मेरे पास आखे हैं मेरे पास हाथ है मेरे पास पैर है तो जो भगवान ने मुझे दिया है मैं उस चीज को कैसे यूज करूँ और क्यों अपना टाइम वेस्ट करूँ बार बार, in fact, अब मैं क इसको यह हुआ है उसको गुषा, रोना इस सब स्टेज से गुजर के स्टेज आती है जब आपको लगता है यार मैं तो अपनी फेवरिट हू करिगना कपूर वाला डायलोग है अपने आपसे रोज कहती ही मैं आपको किसी का मैसेज आ है कि कनेक्शन बीक है को वीडियो का आप दिख रहा है आवाज प्रॉपर आ रहा है कि जब आवाज ही क्लियर नहीं होगी तो फिर समझ के क्या हूं तो कोई बताएगा कि आवाज प्रॉपर आ रही है कमेंट में कोई बताएगा अगर नहीं आ रहे तो बताओ फिर प्रॉपर नेटवर्क में जाए मेरी जो आपको कभी ऐसा याद हो कि आर मुझे बहुत हट किया हो और उस ताम पर आपने एक स्टेप लिया हो कि नहीं अब बहुत हुआ हुआ कोई कैसा इंसिडेंट जो आपको याद हो अभी भी और आपको आगे भी याद रहेगा यार ये इंसिडेंट मुझे बहुत हट किया अविडिली वह बहुत हुआ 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 है आज से कुछ साल थोड़ा सा कम कर दिया था क्योंकि मुझे संँझनाहता था कि मुझे गोच कुछ से बारे मैं गयं ये क्या जाया कि नेटवर्क प्रेपर नहीं इख is है तो मैं अपनी बेटी को नीचे लेके गई और जैसे बच्चे होते हैं बहुत सारे बच्चे आई और वो मुझे बहुत टाइम से जानते हैं तो एक बच्ची ने पूछा बहुत इनिसेंटली आँटी आप वाट हैं तो आपके इतने सारे कलर कैसे आगे तो मुझे एक सेकेंड के लिए मुझे बहुत जटका लगा और मुझे समझ निया कि मैं इक बच्चे को कैसे समझाऊं कि बच्चे इतने इनुसेंट होते हैं पर उसका क्वेशन बहुत वैलिद था और अचली उस सवाल ने मुझे रेडी कर दिया आने वाले सवालों के लिए जो बड़े लोग मुझे पूछने शुरू हो गए थे तो थाइंक्स तो माइ डॉटर वो मेरे बगल में खड़ी थी जब तक मैं कुछ सोचती कि मैं क्या कहूं मेरी चार जाई तीन मुझे याद भी नी शायद साढ़े तीन साल की होगी मेरी बेटी उसने उस बच्ची को देखा और कहा भगवान मेरी मम्मी को जादा प्यार करत है इसलिए उसने जादा उसके जादा कलर है तो अब अगर मुझे कोई कुछ पूच भी लेता है क्योंकि बहुत सारे लोगों को अवेरनेस नहीं है विटे लगो के बारे में हर इंसान एक हर्ट करने के इंटेंशन से नहीं पूछता है लोग बहुत कूरियोस होते होने पत दो तो आच भी लेता है घगो होने पता है विटेलिगो बिकस गौद लूवेर लिए बहुत कुछ जादा लोग जाते हैं तो मैं कहते हुं कि भई I am very lucky I have three-four colours how many colours do you have तो एक वो भी तरीका होता है कि you just shut the conversation and say कि भई आगे बढ़ो तो actually ये चीज़ कभी जबी कोई वैसे question करता है कि ये क्या हुआ है कैसे हुआ है तो मैं ब्लेज्ड विटिलिव इस एटिटिटू माइंड में आये जाने ना ब्लेज्ड वाला कि मैं ब्लेज्ड ओँ अब मुझे जो भी मिला है वो मेरे लिए पर्फेक्ट हो मैं कौन से भी इसमें से बिलॉंग करता हूं और अगर मुझे मालू मैं कि मेरे बगवान या मेरे अल्ला या जो भी वो मेरे लिए गड़वड नहीं करेंगे कि मेरा उनसे कनेक्शन डारेक्ट है करें वो मेरे लिए कड़वड नहीं कि इस नोपने वाली फिलिंग आएगी ना कहां ठीक है रे इधर भी दो क्या फरक पड़ता है बौडी में होगे ना ऐसा बाजू में तो थोड़ी ना आएगा ज्यादा से जादा इतर बौडी में ह कि मुझे भी मतलब मैं रेडी हूँ इस चीज के लिए अभी 75 पसेंट बौडी में हो जाएगा मैं बहुत एक्साइटे हूँ कि अगर मैं एक डिफरेंट कलर की होगे ये अपरशुनिटी कितने लोगों के बास होती है कि आज होगी कि कि अर रंग पहन होंगी मैं और जाद त्यार होगी इस चीज को मुझे लगता है सेलेब्रेट करना चाहिए किसी भी चीज को जो आपको एक इमोशनली थोड़ा परिशान करती है I think हमारी रिस्पॉंसिबिलिटी है फुद के प्रती कि हम उसको ऐसी स्ट्रेंट बनाएं कि हम एक सेलेब्रेशन बना दें उसको मत एक सेलेब्रेशन है कि ठीके कल को अगर मैं बिल्कुल एक सिंगल की हो गई तो भी मैं और ब्राइट कलर की लिप्स्टिक लगा पाँगी तो अपने आपको किसी भी फर्म में आप मोटे हो पतले हो आपका कलर विटिलिगो से अलग हो गया हो चाहे आप जैसे भी हो आपने solutions कि कि अपने आपको एक विक्तम समझें, विक्तम नहीं समझना है कि यह मुझे क्या हो गया और अब लोग क्या कहें चीज तो कभी सोच नहीं जाए क्यूं कि लोग अपने बारे में इतने इनसिक्लिश और फिरून कि आगे डिहान्ए इन केमें नहीं दिखी आता है वんな मु exactly वो सच में सोँस्ते भी नहींगे बट वहमारा जो माइंड सेठ आ वो स तरीके से डिपलफ ओगया है उस तरीके से अमने अपने आप और रख लिया मैंटें कर लिया है हम अंपा ता लगता है क्या वो सुस्ता क्या रहेगा वो सुस्ता क्या रहेगा तो उसमें हमको फुद कन्फूज होते रहते हैं और वह हमको डिप्रेशन में जाते हैं पता है आपको एक लाइन मैंने हमने सबने बच्पन में सुनी हैं ब्यूटी लाइस इन दा आइस अब बेहोल्डर और इसका मतलब होता है कि हम अपने आपको हम दूसरों की निगाहों से देखते हैं और इस विटेले को जानी ने मुझे यह सिखाया है कि मैं ही हूँ अपनी बेहोल्डर कि मुझे को खुद को देखना है सामने वाले को मुझे एक वैलिडेशन नहीं देना है कि मैं ब्यूटीफुल हूँ या नहीं है भुजे खुद अपना भी होल्डर बनना है खुद यह लाइस आप जैसे हो आपके बारे में 100% जानते हो, आप जित और उंहाइराइ पूरत दिश्चा रोगहाई, आपको पता है आपके बारे में आप में सभी, जानते हो, आपको ही पता है का आपका ही स्ट्रेंद्ध पता है, तो आपस्ट पता है ह alone, 12, आपके पास अगर वीकनेस चलो मैंने माल लिया कि अगर किसी ने बोला यारे विटिली को वीकनेस है बहुत तक जब मैं इस चीद से स्ट्ररगल कर रही थी जब मैं बहुत गुस्ता होती थी कि why me? मुझे भगवाने क्यों देख तो मैं अपने अपनी piece of mind दूसरों में डूणती थी, कि यह मुझे समझा देगा, मेरे parents मुझे समझा देगे, मेरे दूरना पड़ेगा क्योंकि भगवान ने आपको ये दिया है आप से जादा इस चीज के बारे इस बात में वाक्ता पुण का एक सौंग आदा गया अपना बंगॉली में सौंग है ना एकला चलो बे तो मैं तो बोलोगों करियों कि विट इलिकंस को सौंग सुना के लिए राजजर्णी जो तुमारा है वो तुमारा की लगा है तो एकला चलो जित्तने लोग देख रहे ना मेंको बोलूगा जाओ आपको अपनी मोटिवेशन बनना पड़ेगा क्योंकि कब तक आप दूसरों में धूनते रहेंगे कि बस खुदी को समझाना है, खुदी को सेलब्रेट करना है, बाकी सब भगवान पे छोड़ दीजे, उसके ओपर थोड़ा विश्वास करें कि उसने आपको यह चीज बिए क किसी रीजन की वजसे कि दियो कि जिसे मुझे लगता है, प psychedel को भगवान ने मुझे मुझे क्यों दिया, अर्मुझे समाजाता है, बहुता बदॉत्टी को इसले दिया, ता कि मैं धुसरों को को अगी है सिखाँ अगर मुझे भगवान यह नहीं देता तो actually मेरा पहला काम में डिजाइन थी तो मैं कपड़ बनाती थी बस उतना ही था मेरा काम लेकिन अगर मुझे विटिलगो नहीं होता तो मैं यह कैसे सीथी की confidence ना होना क्या होता है उसे mentally अपड़ता है अब मैं यह चीज़ अब मैं दूसरों को सिखा सकती हूँ समझा सकती हूँ तो इस ब्लेसिंग कि भगवान ने मुझे एक रीजन तो I think जिसको भी विटिलगो है वो अपने आप से यह पूछे की यह भगवान ने मुसे क्यू दिया है there is a reason जो आपको लाइफ में किसी और के लिए फुल्फिल करना है यह एक बहुत ही बहुत ही बहुत सही कॉइंट है कि लाइक जब तक हम पुद नहीं एकसेप्ट करेंगे या हम पुद इसमें अपना उन नहीं करेंगे और कॉन्फिटेंस वाली जो बात होती है ना कॉन्फिदेंस हम खुदि ला सकते हैं यह अभी बोस्ते इन Skills क्या था आपसे बात करता था या का इतने लोग से इतने लोग से रहे गागरते होता तो नहीं करते है आपको पता है पष्डाश बना आए इंसनेंग आए इडिटी से वहात साल तक आपको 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 आज आजे हारी है अपको आपको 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 निपीक जोड़े निशान तो मैं हमेशा के छी मेरे फेवरिट रिंग थी उसको पहनने से ना पहले हमेशा सोचती थी कि ये मेरे हाथ पे कैसा लगेगा तब विटे लेको बहुत कम था मेरे और एक दिन ने ने हाथ पूरे पूरे ऐसे हो गए उस दिन मैंने एक रेड कलर की निरपॉलिश लगाई वो पहला दिन था जब मैंने अपने आपको एकसेप्ट कर लिया था और अब जब भी मैं कुछ ऐसा करती हूँ कि रिंग पहनती हूँ तो मैं अपने हाथ को देखे करती हूँ वाव कितने कुपसूरत हाथ है मेरे और ये चीज़ सर्फ यही चेंज होई है हाथ मेरे वैसे ही है कलर मेरा बदल गया है मेरा नजरिया बदल गया है उन सेम हाथों को देखने का तो वह जर नजरिया बदल जाएगा उ zrobić लाज़ घुट एवर्डवल, एवरीछ फेटिंग नजरिया की बड़त है तो यह माय की वात है बत सकते हम नजरिये की बात है यह बहुत लोगों के लिए बहुत बड़ा इशु होगा और बहुत लोगों के लिए बहुत पादा होगा और अच्छे लोगों को तो भी है अब कि सब अच्छे ही है ऐसे कोई बात नहीं है बट हम लोगों को देखके सीख सकते हैं इनको इतना कॉन्पिडेंट कहां से आ रहा है यह इस तरीके से इसको एक्षिप किया लोग छीपाई मैंने बहुत लोग को देखा वह छीपाते हैं कोई क्रीम के चिपाएग मुझे एरपोर्ट पे देखा था और उने ने कहा कि आपकी शकल बहुत अच्छी है पस इतना सा प्रॉब्लम है आप इसको कंसीलर से क्यों नहीं चिपा लेते हैं तो मैंने पहले उने देखा मैंने का नहीं मैं ठीक है ऐसे ठीक है बट अब मुझे लगता है शायद मुझे इतने प्यार से मतलब मुझे कुछ ऐसा बोला चाहिए था की वाई यह आप अपना काम करो मुझे पर यह चीज बहुत लोग की आदत होती है यह कहने की कि चुपा अब मुझे लोगो दिखाना है कि मुझे यह है और मैं इसके साथ बहुत खुष हूँ और यह खुषी बहुत असान नहीं थी एक स्टेज थी जमें बहुत परिशान थी बहुत दिप्रेस्टी बहुत रोती थी बट अब मैं बहुत खुष हूँ की अपने आपको रोज तो मैं उसी आपको में आकर देख के कह सकती हूँ कि भई आप कौन है तो तो आपको क्या लगता है यह होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए बिलकुर होना चाहिए अवैनस बिलकुर होना चाहिए क्योंकि आप और हम जिनको विटलिगो है हमारे जैसे जैसे बहुत सारे हैं उनको इस चीज के बारे में पता है लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग है जिनको नहीं पता है और यह अवैनस जित्ती जादा जाये जित्ती जाद चाहिए जाए उतना लोगों को पता चलेगा और फिर उनका अटिट्यूट चेंज होगा इस चीज के बारे में तो इनको अपने बदलना शुरू हो जाएंगे तो यह अवैनस बहुत अप बहुत अच्छा इसा जा चाहिए कि आप लोगों को अवैर कर प्रयास है तो यहां पर जितने भी लोग है मैं सब्सक्राइब करूंगा कि आप लोग इस प्रयास में सब्सक्राइब करो ताकि हम लोग और भी अच्छा मैसेज लोगों को दे सके और लोगों को पता सके और यह जानना बहुत इंपॉर्टेंट है यह नॉट इस बॉड़ी आज हम लोग बॉर्डुी कॉंसेप्शन पर जी रहे हैं कोई मॉट्णाथ है कोई पतला है कोई छोटा है कोई पड़ा है ना हम वोत्तूम के से नजरिया सब्सक्राइब पार है कि यह जैसा भी है एक चली विदिन है तो को कोई देखी नहीं रहा है लोग बॉड़ी को देख रहे हैं तो इसके लिए हमारा जो हैस्ट्रेग है रिस्पेक्ट सोल ब्योंड बॉड़ी सोल को रिस्पेक्ट को विगोज मैं सोल हुझे पता है सारे स्क्रिप्चर्स में भी बता है कि वी आर सोल बड़ाज लोग क्या होगा न हम लोग इससे एक मटेरियल कंशेप्शन में जी रहे हैं एटमस्केर में तो हमको पता ही नहीं है कि हम सोल है तो जब यह एटिटुट ड बड़ा मीटब भी करने वाले हैं सारा डिटेल हमारे सोचल मीडिया पर आएगा और हम कोशिश करेंगे कि और भी लोगों को हम इंस्पायर कर सके और भी स्टोरी कि सबके पास स्टोरी है ना सारे विटेलेगंस की जर्नी है तो उनके जर्नी से किसी एक को बेनिफिट मिल ग बिलकुल और ये बहुत हर किसी की स्टोरी यूनीक है क्योंकि हर किसी की स्टोरी यूनीक है हर किसी की स्टोरी यूनीक है जो मुझे पड़ा उतना आपका आपको अलग पड़ा होगा किसी और को किसी और तरेके से पड़ा होगा तो जितनी स्टोरी लोग शेयर करेंगे जि यह प्रूट कि क्या होगा तभी तो लोगों को पता चलेगा कि एक समय ऐसा था मुझे पता है कि लोग इसके बारे में बात भी नहीं करना चाहते हैं इसको बहुत जादा चुपाते थे बतलब यह एक ऐसा बड़ी चीज थी कि नहीं बताना नहीं है किसी को बताओ मत कि यह है कि अभी अभी कल का इंसिडेंट बताता हूं कैसे लोगडाउन चल रहा तो मैं नीचे के लिए गया था तो एक कोई दोस्ता तो सब्सक्राइब अरे इतना थोड़ा था इतना हो गया कि अभी कि अभारत में रहे के पूरा फिदेशी वाला मजा मिलेगा और कैची वह पूरा बोरे हो जाएंगे बिलकुत लें हार को मुझे लगता है कि आप इस चीज को जितना मजाक में उडा दे या जितना लाइट रहे ना इस चीज के बारे में तो सामने वाला पी उसको गखे अम डव जाने लगेगा मतला मजान आप हा मेरे पास दो रांगेर क्यों है का य। मैरे बानेपक है तो रसटें खेलते अपनी लाइफ को इंवाड व उय करिया ए अपने अपो इंवाचाए करिये विधिलेगों को सेलेब्रेट करिया अम जैसे विधिलेगों between time यह जो भी है अपने पार्स हाँ और हर इंसान को जिसको यह है वह मैं सब को यह बोलना चाहती हूं कि आप आप के प्लाटफॉर्म के थूप यह आप यह चीज बहुत जादा अच्छे लेवल पर कर रहे हैं कि विटिलेगो को अपनी स्ट्रेंग जिस दिन आपने समझना शुरू कर दिया आप खुद में बहुत चेंज लाएंगे कभी मैं अपने आपको एक स्टेज आई थी जब मैं अपने आपसे कहती थी I love my vitiligo मुश्किल था लेकिन मैं आपने आपसे कहती हू I love my vitiligo लब यह नहीं होता तो मैं कुछ और इंसान होती मैं जैसे आपने का सोल की बात मैं वो confident soul हो ही नहीं पाती अगर यह मुझ में चीज रही होती तो मैं बहुत superficial जिंदगी जी रही होती कि मेरा चेहरा ऐसा है सब पफफिक्त है सब ब्यूतिफुल है आज मैं जो इंसान बनी हूँ वो इसी चीज की वज़े से बनी हूँ तो मैं बहुत grateful हर इंसान जिसको विटiligo है बहुत grateful हो कि उसको यह है उसका एक purpose देखे और इसको अपनी strength बनाए सब्सक्राइब करेंगे अब लोग का सब्सक्राइब करेंगे कुछ योगा टीचर्स को कुछ इसे लाइफ को इन्वाइट करेंगे कि वह आके अपने thoughts को लोगों को बताए और लोगों को समझाए तो बैसिकली हम लोग 23 को क्या करेंगे विएक पूस्तर उसमें अपने स्लोगन लिखने है या मेरे पुद के कुछ लाइं तो मैं लिख सकता हो वह लिख के मुझे शोशल मीडिया पर अपने शेयर करना है नादूस कंटेशन को टैक करना इससे क्या होगा कि लोगों को पता चलेगा बहुत लारे लोगों को पता ही नहीं विटिली को क्या है किसी को में बता दूए विटिली को क्या तो फाता रहे हैं विटिली को क्या है हम तो आज तक इसको शफेज दागी समझते आया थे आज ये हैं लोगों को अंच चीली का नाम भी नहीं पता है तो हम क्या करें इंगे इसमें हम पूश्दग बनाके सारे सोसेल मेडिया बाल डालेंगे और 24 को हम लोग एक online quiz खेलने वाले हैं विटिलिगों पर quiz होगा अभी तो हम लोग ने के बीसी खेला पैसे बहें बनेगा परोडवती ना तो अभी कोन जाने का विटिलिगों ऐसा हो गया सबको जानना ही है विटिलिगों वो कीज हो गया समझ लोग विलकुल तो वो quiz होगा हमारा जिसमें कुछ 25-30 questions ऐसे 20 ऐसा कर रहेंगे हमारी backend में team पूरी काम कर रही है तो हम लोग उस questions में हम लोग इसको पूरा section मनाएंगे और उसमें सारे विटिलिगों के questions रहेंगे सारे लोग participate करते हैं जिनको विटिलिगों है जिनको विटिलिगों नहीं सारे लोग participate कर सकते participation certificate सबको मिलेगा वल विटिलिगों डे 2020 सारे लोग को certificates मिलेंगे कि आपने participate कि आपको कितने marks मिलें वो भी उसमें आएगा ऐसा करके और साथ ही में first second third कोई तो रहेगा ना जो first second third आएगा तो वो first second third का नाम announcement होगा 25 June को 25 June को RS Foundation के तरफ से उनको कुछ gift जाएगा secret है वो उनको मिले आएगा तो उनको gift मिलेगा and 25 June को भी हम लोग एक चीज और करने वाले हैं जैसा मैंने आपको पहले बताए कि Google Meet रखने वाले हैं इसमें सारे भी टिलिगंस अलग अलग बोले से प एक दो गंटे का meet up रहेगा क्योंकि अभी lockdown में तो हम लोग बाहर जा नहीं सकते तो online gathering होगा online सब लोग एक दूसरे से बात करके हैं और साथ में हम लोग एक video बना रहे हैं एक video बना रहे हैं उस video का basically पुरती में बहुत सारे लोगों ने हमारा video देखा होगा पिछली यार ह एक रैप सॉंग बनाया था बहुत अच्छा काम कर रहे हैं एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आपकी foundation बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आप बहुत सारे लोगों की help कर रहे हैं क्युकि बहुत जरूरी है कि सीज के बारे में awareness हो और जैसे जिस लेवल पे आप काम कर रहे हैं my best wishes to you and thank you from everyone who has this because we need people like you who are doing this work thank you so much actually inspiration आप है हम को क्या हम तो अच्छा सिपाय बोल के चले जाएंगे actually काम कर रहे है पुरी टीम कर रहे है तो आपर टीम कर रहे है team को best wishes क्यूंकि यह बहुत अच्छी चीज है मतलब दुनिया को जरूथ है चीज की की बॉड़ी पॉजिटिवीटी के बारे में विटियों के बारे में लोगों का नजरिया चेंज करने के लिए यह दूइंग वेरी गुड़ वर्क हमारा ऐसा कोशिस रहेगा तैंक्यू सो मच आपने अपना इतना किम्ती टाइम निकाला और आप आए बताए आपका शूरी तो हम कोशिश करेंगे कि और भी हम लोग दीरे दीरे और वेसे जुड़े रहे साथ में और लोगों को इंस्पायर करते रहे 23, 24, 25 आपको पाटिसिपेट करना है और भी लोगों को आपको इन्वाइट करना है कि आप ऐसा करो पोस्टर के साथ में सारे लोगों को सारे डीडिल्स में शेयर करते रहूँगा बिलकुल तो इसका कोई क्वेश्चन है तो आप अगर मैं से पूछना चाहो तो पूछ सकते हो तो आपको शायत दिख रहे हैं तो मैं जो में आपको तो आपको बोल रहे तो आपने मुझे अपने मुझे अप्लाट्वां दिया और हम मिले इस चीज़ से तो मुझे बहुत मज़ा आया क्योंकि इस चीज के बार में बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा थांक यू तो यू और अवरी वन इल्स जो यहां आई सीज को सुने तो मुझ आप जॉइन किये आप जॉइन किये आपका किम्ती टाइम निकला आपने ऐसे हम जुडे रहेंगे और आगे हम और भी आपकर करते देंगे बिलकुत तांक यू अकाश थांक यू बाइ तो आपका फीडबेक बताना और नेट्वरक कनिक्शन कैसा था वो थोड़ा बता देना ताकि अगली बार हम तोड़ा सा उस पर देख सके तो आई होप जितने लोग अभी जुड़े हैं उतने लोग ने तो यह देखा ही होगा कि अपना 23, 24, 25 को अपना क्या होने वाला है तो सबको पता चल गया और एक चीज और अनॉंस्मेंट है कि यू वांट तो शेर यू स्टोरी इस्पीरियंस आपको फिलिंग सेयर करनी है कुछ बात करना है ऐसा लाइव आके पेज़ पे इंस्टाग्राम फेस्बूक अगर कैमरे का फिवर पियर है आपको ऐसा डर लग रहा है मैं कैसे आउंगी तो आप क्या कर सकते हो आप मेल ल क्या आप एक इंस्पीरिशन बन सकते हो दूसरे के लिए तो थैंक्यू सो मच आप लोग सब लोग ने अपना टाइम निकाला सुआज बल अंगरिश्बूद अमेजिन थैंक्यू तो ऐसे जुड़े रहो और करते रहो और मेरे टीम को भी थैंक्यू कि आप लोग के वज़ क्या हो और क्या है